अगर आप चाहते हैं 80 साल की उम्र तक भी आपकी स्किन में वही ग्लो रहे, वही कसावट रहे जो 20 साल की उम्र में थी, तो आज का वीडियो आप ही के लिए है। और जो तरीका मैं बता रही हूँ ना, करने में बहुत आसान है, एक रुपया भी खर्च नहीं होगा, आयुर्वेद द्वारा प्रमाणित है। आपने इसके बारे में मुझे यकीन है ना सुना होगा ना पढ़ा होगा। नमस्कार, yog journey में मैं madhu choudhary आपका स्वागत करती हूँ। देखिए, भारतीय घरों में वर्षों से ये परंपरा रही है कि घर में एक तांबे का बर्तन होता है, उसमें रात को पानी भरकर रख दिया जाता है और सुबह खाली पेट इस पानी को पिया जाता है। तो खाली पेट इस पानी को पीने के क्या फ़ायदे होते हैं आप सभी जानते हैं। मैं नहीं बताऊंगी कि ये वात पित्त और कफ का नाश करता है, एंटी एजिंग के लिए, इम्यूनिटी के लिए अच्छा होता है, ये सब बातें आज हम नहीं करेंगे। आज हम देखेंगे कि इस पानी को जब आप अपने चेहरे पर लगाते हैं ना एक ख़ास तरीके से, तो क्या जादू हो जाता है आपके चेहरे पर। देखिए, रिसर्च ये बताती है कि जब तांबे के बर्तन में पानी रखा जाता है तो ओलिगोडायनेमिक इफ़ेक्ट के कारण जो कॉपर आयंस हैं वो इस पानी में घुल जाते हैं और ये पानी एक करिश्माई पानी बन जाता है, मैजिकल वाटर बन जाता है। क्योंकि जब कॉपर आयंस पानी में घुल जाते हैं ये एक कोलाइडल सॉल्यूशन बन जाता है। इस पानी में इतनी हीलिंग प्रॉपर्टी होती है कि जब इसे स्किन पर लगाया जाता है, स्किन में सेल्स का डिवीज़न होना शुरू हो जाता है। देखिए, जवानी में क्या होता है कि चेहरे पर अपने आप, चेहरे पर क्या पूरी स्किन पर अपने आप कोलेजन बनता रहता है। कोलेजन एक ऐसा प्रोटीन है जो आपकी स्किन में कसावट लाता है। तो इस कोलेजन बनने की प्रक्रिया को 10 गुना तेज कर देता है ये ताम्र जल, कॉपर के बर्तन में रखा हुआ पानी। तो आपको क्या करना है, आपके पास जो भी तांबे का बर्तन है, लोटा है, रामझारा है या इस तरह का जग है, बॉटल है, उसमें पीने का पानी, फिल्टर्ड वाटर भर के रखना है कम से कम 16 घंटे के लिए। इसके बाद ये आपके यूज़ के लिए तैयार है। कैसे यूज़ करना है आपको इसे, अपने हाथ में ये थोड़ा सा पानी ले लेना है आपको और इसमें आपको डाल देना है 2-3 ड्रॉप्स नींबू के रस की। आप हैरान रह जाएंगे जब ये कॉपर वाटर विटामिन सी के साथ मिलता है, बाइंड होता है, तो आपकी स्किन के लिए क्या कमाल का असर दिखाता है। आपको इसे लेना है अपने हाथों में, रात को सोने से पहले आप ये कर लीजिए और इसे अपने पूरे चेहरे पर अप्लाई कर देना है। माथे पर, गर्दन पर, हर जगह से हल्के हाथों से थपथपाते हुए अप्लाई कर दीजिए।
थोड़ी ही देर में ये सूख जाएगा, बस इसके बाद आप आराम से सो जाइए। ये जो करिश्माई पानी है आपकी स्किन पर पूरी रात काम करेगा। देखिए, कॉपर के बारे में ये कहा जाता है कि इसमें इतनी हीलिंग पावर होती है कि कॉपर वाटर में डूबी हुई बैंडेज अगर किसी घाव पर लगा दी जाए तो कुछ ही मिनटों में वहाँ पर हीलिंग होना शुरू हो जाती है। आयुर्वेद में महर्षि चरक ने तांबे यानी कॉपर का उपयोग बहुत से रोगों की चिकित्सा में बताया गया है। तो ये जो कॉपर का कोलाइडल सॉल्यूशन आपने अपने चेहरे पर लगाया है ना, ये बाज़ार में चार हज़ार से लेकर दस हज़ार तक के सीरम मिलते हैं और उनमें न जाने कितने केमिकल्स होते हैं। आपको घर बैठे मुफ्त में ये पानी मिल जाएगा अगर आपके पास एक तांबे का बर्तन है। नहीं है तो आज खरीद लाइए, इसके जो बेनिफिट्स हैं वो कमाल के होंगे। अब इस पानी को आप कब तक यूज़ कर सकते हैं? एक वीक तक आप रोज़ाना इस पानी को यूज़ कर सकते हैं। सुबह भी लगा सकते हैं, रात को सोने से पहले भी लगा सकते हैं। जब एक हफ्ता हो जाए, आपके पास अभी भी जग में या बॉटल में पानी भरा हुआ होगा, इसे आप अपने नहाने के पानी में मिक्स कर लीजिए और उस पानी से आपको स्नान कर लेना है। पूरे शरीर की स्किन में हीलिंग होगी, वहाँ पर किसी भी तरह के दाग धब्बे हैं, रोग हैं, वो ठीक होने लगेंगे, यानी कि मैजिक हो जाएगा। और इसके साथ जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ कि जब तक आपका शरीर अंदर से शुद्ध नहीं होगा ना, आपके चेहरे पर चमक दिखाई दे नहीं सकती, क्योंकि खूबसूरती सिर्फ बाहरी चीज़ों से नहीं आती है, खूबसूरती अंदर से आती है। तो इसके लिए आपको रोज़ाना कपालभाति करनी है। योग शास्त्र में शरीर की शुद्धि के लिए छह षटकर्म बताए गए हैं, उन्हीं में से एक है कपालभाति। जब आप रोज़ाना 10 मिनट कपालभाति करते हैं, ये आपके शरीर की एक एक कोशिका की बहत्तर हजार नाड़ियों की शुद्धि कर देती है। कोई स्किन संबंधी समस्या, पेट संबंधी समस्या, पूरे शरीर में सिर से लेकर पैरों तक कोई समस्या आपको हो नहीं सकती। सही तरीके से करना है। कैसे करना है अभी दो चार राउंड मेरे साथ करके देख लीजिए। सीधे बैठ जाना है, कमर गर्दन बिल्कुल सीधी रहेगी। एक लंबा गहरा सांस भरें, पूरा सांस बाहर छोड़कर आपको कपालभाति शुरू करना है। शुरू करेंगे, सांसों को तेजी से बाहर छोड़ना।
बस यही करना है। एक सेकंड में एक सांस बाहर छोड़नी है। बीपी और हार्ट की प्रॉब्लम है तो और धीरे करें। पूरा ध्यान सांसों की तरफ, चेहरा नहीं बिगाड़ना है, कंधे नहीं हिलाने हैं, शरीर में कोई मूवमेंट होना ही नहीं है, सिर्फ सांसों को बाहर छोड़ना। मन में ये विश्वास कि हर सांस के साथ सारे रोग बाहर जा रहे हैं, सारी अशुद्धियां बाहर जा रही हैं, मैं स्वस्थ होता जा रहा हूं या जा रही हूं। ये दो चीज़ें आप कर लीजिए, यानी कॉपर वाटर के मैजिक के साथ कपालभाति के मैजिक को ऐड कर दीजिए। आपकी स्किन 70, 80, 90 साल तक वैसी ही रहेगी, उसमें उतनी ही कसावट रहेगी, उतना ही ग्लो रहेगा जैसा कि यंग लोगों की स्किन में होता है। करके देखें और वीडियो पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। देखिए, आप जब वीडियोस को पसंद करते हैं, शेयर करते हैं, तो ये मेरे लिए एक मोटिवेशन का काम करता है। मैंने अपना काम कर दिया, अब आपकी बारी है। और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। मैं हूं madhu choudhary और आप इस वक्त yog journey पर हैं। नमस्कार।